वक्त के साथ जाने कितने ही और आते हैं साथ भेरों में वक्त के साथ जाने कितने ही और आते हैं साथ भेरों में रंग जितने हैं जिन्दकानी की सब समाते हैं साथ भेरों में आपको पूरा विश्वास है कि ये अधो बाट टिस्क किया मैं दावे के साथ कर सकता हूं कि एक प्रकार का धीमा से है जो धीरे धीरे इंसान के उपर असर करता है और इंसान के ब्लड टिस्क में भी पकड़ में नहीं आता है इसे इस्तिमाल करने से इंसान के शरीर के सारे ओर्गन्स जैसे लंग्स, किट्नी, हाथ धीरे धीरे फिल हो जाएं अरे, छोटी सलाली जी, अज सुभए सुभए कहां से आरे आपकी सावरी है? सलोनी, कहां चली गई थी तुम? तुमारा मोबाइल भी आटो फ्रेंज हा रहा था? नहार को एक इंपॉर्टन मीटिंग मा जाना था? पूछ रहा थे तुमारे बारे में सलोनी जी, बड़ी अजीब सी बात है कि नहार बनना को भी नहीं पता आप कहां गई थी? अब कहीं भी जाए हम एहतरास करने वाले कौन होते हैं लेकिन डोंट माइड एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कहीं भी जाने से पहले एस और आप नहार बनना का तो खायल कर लीजेगा अब देखिया इस हालत में हमसे तो कोई काम होई नहीं पाता है और इस बीमारी में जैसे तैसे तारा ने अगर उनको नाश्ता बना कर नहीं दि तैंक यू पापे साथ अरे सलोनी सुपह सुपह कहां चले गई थी किसी को बता कर भी नहीं गई वो पाइसा मैं ममी पापा से मिलने घर गई थी आज क्या दिया है अपने पापा ममी को अरे देने से मेरा मतलब से पैसे या जेवर थोड़ी ना है कुछ और भी तो दिया जा सकता है जैसे होसला हिम्मत हमदर्दी है और क्यों नहीं आफ्टर आल इनकी छोटी बहन जेल में है अरे अपने घरवालों की चिंता तो होगी ना इने क्यों सलाइली जी सही कह रहा हो बाइसा आज दो पर के काने में क्या बनाना है तुम फिकर मत करो मैंने सारी तैयारिया कर लिये तुम ज़रा थकी हुई लग रही हो तुम्हे काम करो ज़रा अराम कर लो फिर आ जाना हम दोनों मिल कर बनानेंगे तुम कहां चली गही थी मन्नो भावी का फोन आया था कुछ पूछना जा रहे थी तुम्हे कहना पड़ा के नाहर के मोबाईल फोन पर बात कर ले क्योंकि तुम तो घर पर नहीं थी और तेरा मोबाईल फोन भी नहीं लग रहा था सलोनी जी आप अपने घर से आ रहे हैं न तो वन्नो भावी नहीं मिली क्या आपको माँ पड़ा पूप मेरी वाप पहुशने से पहले ही उन्होंने फोन कर दिया था तारा तुम्हें याद है बच्पन में आमारे घर के सामने एक लड़की रहती थी इंदू इंदू? अरे वही जिसकी रोस पिटाई होती थी क्योंकि जूट बोला करती थी यो क्यों? कुछ नहीं है आज अचानक उसकी याद आगी कुछ तो गड़ बड़ सरूर है बार बार भापिसा के आँखों के सामने अधेरा जा जाना उनकी बिगर्दी तबियत कमसूरी इसका मतलब कोई उन्हें नुकसान पहुचाना चाहता है नहीं ऐसा नहीं हो सकता ये सिर्फ मेरा वहम है बापिसा के किसे से क्या दुश्मनी कोई भला उन्हें जहर क्यों देगा क्या आसिल होगा इससे फिर भी अगर मन में ये शब आया ही है तो मुझे सबसे एक बार बात कर लेनी चाहिए नहीं मैं किसी से इस बारे में बात नहीं कर सकती क्या सूचेंगे सब और फिर मेरे पास इस बात का कोई सबूत भी तो नहीं है कि भापिसा की तबीयत किसी सेहर के करम बिगड रही है कि बीना ठूस सबुत के मेरा कुछ भी कहना एक नया हंगामा खड़ा कर देगा इस गर में बहतर होगा इस शक की यकिन में पदलने तक मैं चुफी रहूं अरे क्या सिलाइग जी आपकी ख्याय दवाई के नंदी से बोदल के पीछे पड़ गया होगी किसी की पुरानी बोदल लाइग लाइग जाएग जाएग देर कवर साब लेखिन फो क्यो करेंगे है साब किस लिए जी जी आपके चाय थैंक यू सलोनी जी भाई कमाल है सलोनी जी हमें तो काफी समय हो गया अब इस घर में आया हुए सभी जानते कि हम चाय नहीं कौफी पीते हैं मैं जानती हु जी जी कि आप कौफी पीते हैं लेकिन जब मैं चाय बना रही थी आप यहां नहीं थी I'm so sorry आपके चाय बनाते वख्त हम थे नहीं सलोनी जी लेकिन किसी नोकर को भेज कर कम से कम पुछवालिया होता sorry मैं अभी बना राती है नहीं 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 आप प्लीज तक्लीफ मत कीजे आपक्यों अपनी चाय थंडी कर रही हम खुदी कौफी बना लेंगे अरे भई हमारे हिस्से की चाय कहा है अरे भाई साम आप आगए आईए बैठी आपके हिस्से की चाय भी मिल जाएगी तारा तुम्हारी रिपोर्ट सागई है तुम्हें कुछ नहीं हुआ है टॉक्टर ने कहा है कि तुम्हें सिर्फ आराम की ज़रोते हैं तुम्हें अर्वें अर्फ नमल एंग अलेकन अपनी बेहन को जानती है उने तो अराम शब सी परेज है वही तो आप बिलकुल परेशान मत हो यह परेज़ जी हम देखते हैं आप कैसे नहीं सुनेगी औरे भाई साब मैंने तो पहली का था था विर्वें टेंशनले बड़ जालाइली जी अरे कुछ नहीं हुआ एना है वाही साब वह रिपोर्ट काहा है आज आज कि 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 सलोनी जी क्या ढूनरी ने रिपोर्ट्स मैं अब कुछ भी समझ में याएगा अब जब डॉक्टर ने कह दिया है कि तारा बिल्कूल ठीक है मतला वह वह कही ठीक है अब हमसे और आपसे तो जाधा पड़े लिखे है ना डॉक्टर जीब मैं बस ऐसे देख रही थी सलोनी मुझे बारे में कुछ जबरी बात करनी है दरंदरा मुझे लगता है कि हमें सेकिंड उपनियन भी लेनी चीए प्रजेशी देखे आपका कंसान हम समझते हैं जायज है लेकिन लेकिन फ्यू दोंट माइं हम सोच्छ रहे थे कि तारा का आयुरवेदी के लाज कर्वाएं तो हमारे शायर में एक डॉक्टर है उन्हें सालों से जानते हैं और अरा को तो उनकी दवा बच्पन से सूट करती आई है कभी भी बिमार पड़ी है उनकी दवा ने असर किया है तो अब अगर सेकिंड उपिनियन की बात ही कर रहे हैं तो आप चाहे तो उनसे हम सेकिन ओपिनियन ले सकते हैं हाँ प्रजेश अभी भी हम जस डॉक्टर से मिले थे वो तो स्पेशलिस्ट ही थे ला ठीक है जैसा तुम का जैसा तुमका जानकी जी यहानः इले जा तारा मैडम के कमरे में ले जा उने खाना खिला देना जोका सलोनी जी क्या हो गया आप अचानक कहा जा रही है वो नहर को ओफिस जाना है ना उनके कपड़े तेहर कना भूल ही गई ना आपकी यादाश काफी कमजोर होती जा रही है आप जाहे तो हमारे वैजजी से मिल लीजे अच्छी दवाई देते हैं सुनो जे तारा भाभी को खाना मैं देती हूँ तुम दुसरा अगां करो जोका अच्छी आप अच्छी आप अच्छी आप लेकिन एक वहम सा है इसलिए तो आपके पास आई है देखिये शलूनी जी वहम का कोई इलाज नहीं होता है पहले जो आप सेंपल लाई थी मेरा मतलब है वो लिक्विट वो जरूर जहर थी लेकिन इस बार की सारी रिपोर्ट्स यही कह रहे हैं कि खाने में किसी भी किस्म की जहर की जहरा सी भी मात्रा नहीं अच्छा ही हुआ मैंने घर में केसे से बात नहीं की भावी साब की बीमारी को उस बॉटल से चोड़कर कुछ ज्यादा ही सोच रही थी मैं घर में इस बॉटल का मिलना कि इतिफाक भी हो सकता है आज तो बहुत भीड होगी ना बाजार में धंतेरस के लिए सामान खरीदने वालों की वज़ा से सड़क पे रखने की जगह नहीं होगी अरे क्यों ना हो भाबो अरे लोगों को तो बस पैसे खरजने का बहाना चाहिए अब बाकी दिनों की तुम्हें नहीं कह सकती को अरसा लेकिन धंतेरस के दिन कुछ भी खरीदना बहुत शुब माना जाता है इसलिए हर इंसान चोटा बड़ा अपनी हैसित के हिसाब से खरीद अश्वेजी की मूर्ती को मंदिल में रख दो बाबो प्लीज डोंट माइं लेकिन हमें लगता है यह शुब काम तारा को करना चाहिए मैं और नाहर भी इस शुभाउसर पर कुछ लेकर आए है आप से श्रीयंद्र के बारे में गहा था ना मैंने भाबो हाँ लाई हो श्रीयंद्र जीव सलोनी जी डोंट माइंड लेकिन हमें ऐसा क्यों लग रहा है कि अब तो घर भी एक हो गए है अब तो घर भी एक हो गए है लेकिन फिर भी आप और नाहर बनना अब तक इस घर से जुड़नी पाए है हरना जब हर साल की तरह अब रजेशी इस साल भी धन्तेरस का शगुन ले ही आये तो आपको इस घर के लिए अलग से कोई चीज लाने की क्या ज़रूरत थी अगर इस घर से मन से ना जूड़े होते तो यहां से कुछ लेकर जाते तो हम तो श्रीयंद्र यहां लेकर आए और आप तो यह जानती ही है कि श्रीयंद्र गर में सुख और सम्रूति लाता है यह लीजे, मिठाई खा लीजे सब वाह क्या बात है इतने साल हो गए लेकिन राजमेल स्वीट्स हाउस की मिठाईयों का स्वाग अभी तक वैसे का वैसे ही है एक और मिलेगा थायदे से ज्यादा मिठा तो नहीं खाना चाहिए आपको लेकिन आज की दिन मनाने करूंगी बस बस और कितनी मिठाईयां खिलाएंगी आप मिठाई खिलाने की सोच तो नहीं रही थी मैं लेकिन अगर तुम इतना कह रहे हो तो चलो बाबो मैं तो मजाग कर रहा था अरे मेरे पास अलड़ी मिठाई है आज के दिन मी भला कोई मिठाई को मना करता है तेरस है का मुमीठा निकराएंगे आप अरे क्यों नहीं है क्यों नहीं भी लोगरशी नहीं बाबो थैंक यू हमें मिठाई पसंद नहीं पसंद नहीं है यह मिठाई काने का मन नहीं है तुम तो खंटा खाने को मचल रही होगी ना क्या करें यहां को ऐसे पेर तो है नहीं जिन में केरिया लगी हो पर इमली पड़ी है मेरे पास लिया हूँ अचा भई अब यह सब के लिए उप्टन तयार कर दिया है कल रूप 14 है सुर्योधा से पहले उठकर नहाना है है सुर्योधा से पहले हाँ को इसा लिकिन आप जाते हैं तो रोज की तरह साबून से नहा सकते है लिकिन सोच लीजिये उप्टन से नहाने से चहरत चमक जाता है रूप निखर आता है अच्छा तब तो इस उप्टन से नहाने का सबसे पहला हक सलोनी जी का बनता है अच्छा अच्छा लिकिन एक बात का बड़ा अफ्सोस होता है पुजे कि दुनिया कहा की कहा पहुँच गई शरीर को सुन्दर बनाने के लिए बाजार में एतनी सारी चीजे मिलती है लिकिन एक ऐसी चीज नहीं मिलती जिससे मन सुन्दर हो सके जी अपने बुलाए उक्म हाँ ये अपल जरातारा भाबिया और जेजी को दे देना जी हे ये सलो नी आज तो शुभ라 के केश की सुलवाई है operate बेती जाना तुमे जाना ना ведखो नहर तयार हूं रहे है 통 तुमें टो लॉआ इनके आनने तक मैं आपका हाथभटा थूआरा कि नावटाव जीजी, हैं फेटारावी पूछो तो मैं। इनसे पूछ लो तारा आखिर चाहती क्या है यह। क्या बात है जीजी? मैंने क्या कहया? क्या क्या? सलोनी जी क्या भिजवा है अभी आपने हमें? जी फल काट कर भीजे थे फल कौनसा फल? एपल शलोनी जी डोंट माइंड लेकिन अगर ज्यादा कुछ नहीं तो कम से कम एफ और अपल तक तो सीखा ही होगा ना आपने क्या इसे इसे अपल कहते हैं आपके घर में जी यह पपी ता मैंने नहीं बेजा तो किस ले बेजा और सलोनी जी अब यह कहना चाहती है कि किचिन से हमारे कमरे तक आते आते नौकर ने आपल के बचाए पपाया रख दिया ट्रे में हद होती है सलोनी जी हम क्या सारा घर जानता है कि आपको कितना ज्यादा लगा हुए हमसे हमारी शादी में भी सबसे ज्यादा अब्जेक्शन आप ही को था सलोनी जानते हैं कि आपको हमसे तकलीफ है लेकिन इतनी ज्यादा तकलीफ इस ख़दर तक गिर सकती हैं हम सब समझते हैं ये पपीता आपने जान बूच कर हमारे कमरे में बिजवाया क्योंकि क्योंकि आप नहीं चाहते हैं कि हम तारा को मा बनने का सुप दे सकें तारा के जोली में सरासी खुशिया नहीं देख सकती हैं ये पपीता भेजकर आप आप हमारे अंदर पल रहे बच्चे को पहले ही मार डालना चाहते हैं ये कि ईख दालना चाहते हैं ये पालना चाहते हैं